बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मॉड्यूल 96 डिस्कस करेंगे। मॉड्यूल 96 है वेटिंग फॉर अ प्रोसेस। आपने पढ़ा होगा कि अगर आप मल्टीपल प्रोसेसेस को यूज़ कर रहे हैं, जिस तरह विंडोज़ जो है ये एक मल्टी प्रोसेसिंग सिस्टम है जिसके अंदर मल्टीपल प्रोसेसर्स प्रोसेस प्रोसेसेस जो हैं वो एट ए टाइम को एग्जिस्ट करते हैं, तो वहाँ पे आपको प्रोसेसेस के बीच में सिंक्रोनाइजेशन की ज़रूरत पड़ती है। अब सिंक्रोनाइजेशन जो है उसको करने का जो ईजीएस्ट तरीका है वो that is through wait functions. Windows आपको कुछ वेट फंक्शंस प्रोवाइड करती है और उन वेट फंक्शंस की मदद से आप बड़े आसान तरीके से सिंक्रोनाइजेशन कर सकते हैं अमंग कंकरेंट प्रोसेसेस। अभी हमने देखा है कि प्रोसेसेस को आप क्रिएट कैसे करते हैं। अगर आपने कई सारे प्रोसेसेस क्रिएट कर लिए हैं और एक सर्टन पॉइंट पे आके पेरेंट प्रोसेस को उन तमाम प्रोसेसेस को सिंक्रोनाइज करने की ज़रूरत है, तो वहाँ पे इन वेट फंक्शंस का इस्तेमाल किया जा सकता है। आ, इसके अंदर आपके पास दो तरह की ऑप्शंस हैं। एक ऑप्शन जो है आ, वो आपको अलाउ करती है कि आप किसी सिंगल ऑब्जेक्ट के लिए वेट करें। आ, ये असल में जनरल पर्पस फंक्शन है, ये सिर्फ प्रोसेसेस के वेट करने के लिए नहीं है, ये किसी भी एक रिसोर्स के आ, के लिए वेट करने के लिए यूज़ किए जा सकते हैं। तो दो ऑप्शन हैं आपके पास। एक ऑप्शन ये है कि आप एक सिंगल ऑब्जेक्ट के लिए वेट करें, यानी कि एक सिंगल प्रोसेस या सिंगल रिसोर्स है जिसके लिए आप वेट कर रहे हैं, तो वो उस केस में जब आप वेट फंक्शन कॉल करेंगे एग्जीक्यूशन ब्लॉक्ड रहेगी। कब तक ब्लॉक्ड रहेगी? जब तक कि वो रिसोर्स अवेलेबल नहीं हो जाता या जब तक कि वो प्रोसेस जो है कंप्लीट नहीं हो जाता। और दूसरी ऑप्शन ये है कि आप मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स या मल्टीपल प्रोसेसेस के लिए वेट करें। उस केस में आप मल्टीपल प्रोसेसेस या ऑब्जेक्ट्स स्पेसिफाई कर सकते हैं और जब वो सारे जो हैं अपनी एग्जीक्यूशन कंप्लीट कर लेते हैं उसके बाद फिर एग्जीक्यूशन जो है मज़ीद कंटिन्यू रहेगी, अदरवाइज़ एग्जीक्यूशन ब्लॉक्ड रहेगी। तो जब भी वो प्रोसेस कंप्लीट होता है तो आपका विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम क्या करेगा, जो वेटिंग प्रोसेस है उसको एक सिग्नल सेंड करेगा जिससे उसको ये पता चल जाएगा कि जी अब वो जिस रिसोर्स के लिए वेट कर रहा था वो अवेलेबल है, तो वो अपनी एग्जीक्यूशन आगे को कंटिन्यू कर देगा। यहाँ पे आप ये दोनों ए पी आईज़ देख सकते हैं। एक ए पी आई है वेट फॉर सिंगल ऑब्जेक्ट और दूसरी ए पी आई है wait for multiple object. Wait for single object के अंदर दो पैरामीटर्स हैं, एक हैंडल है और दूसरा टाइम है डीवर्ड टाइप का जो मिली सेकेंड्स के अंदर टाइम स्पेसिफाई किया जाएगा। वेट फॉर मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स के अंदर आप मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स स्पेसिफाई करेंगे। मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स कैसे स्पेसिफाई करेंगे? इसका पैरा पैरामीटर जो है वो काउंट है। इसके अंदर काउंट ऑफ ऑब्जेक्ट्स होगा कि कितने ऑब्जेक्ट्स के लिए आप वेट करना चाह रहे हैं।
दूसरा जो पैरामीटर है that is array of handle या हैंडल पॉइंटर है, जिसको कि आप एज एन अरे के तौर पे यूज़ करेंगे। तीसरा जो है दैट इज़ अ बूलियन और फोर्थ जो है वो आपका टाइम है। ये टाइम बेसिकली टाइम आउट होता है, यानी कि आप चाहते हैं कि इतने टाइम के बाद अगर वो ट्राई कर रहा है और कुछ नहीं हो रहा तो वो टाइम आउट हो जाएगा और ये फेल हो जाएगा। तो अगर आप कोई ऐसा टाइम आउट स्पेसिफाई करना चाहते हैं आप यहाँ पे स्पेसिफाई कर सकते हैं, ताकि हमारा प्रोसेस जो है वो इनडेफिनेटली वेट में ही ना फंसा रहे। तो सिंगल ऑब्जेक्ट के केस में आपने एक हैंडल स्पेसिफाई करना है और टाइम आउट स्पेसिफाई करना है। मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स के केस में आपने उनका काउंट स्पेसिफाई करना है एन काउंट के अंदर, और आपने एक अरे पास करनी है जो कि अरे ऑफ हैंडल्स होगी, और बी वेट ऑल के अंदर आप या तो ट्रू रखेंगे या फॉल्स रखेंगे। अगर इसको ट्रू रखते हैं तो इसका मतलब है कि ये तमाम ऑब्जेक्ट्स के लिए वेट कर रहा है, जब तक ये तमाम ऑब्जेक्ट्स अवेलेबल नहीं हो जाते ये वेट करता रहेगा। और लास्ट ऑप्शन जो है वो आपका टाइम आउट पीरियड है। ये आपको याद रहे कि एन काउंट्स की जो वैल्यू है वो मैक्सिमम वेट ऑब्जेक्ट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। ये ऑलरेडी विंडोज़ डॉट एच के अंदर है, आमतौर पे इसकी वैल्यू 64 होती है। अगर आप टाइम आउट पीरियड जो है उसको ज़ीरो रखते हैं तो ये फंक्शन बिल्कुल नहीं वेट करता और आगे अपनी एग्जीक्यूशन कंटिन्यू कर देता है, नॉन ब्लॉकिंग फंक्शन बन जाता है। और अगर इसको इनफाइनाइट रखते हैं तो उस केस के अंदर ये हो सकता है कि इनडेफिनेट पीरियड के लिए वेट करेगा जब तक कि ऑब्जेक्ट्स अवेलेबल नहीं हो जाता। इसके अलावा इस फंक्शन की ये मुख्तलिफ रिटर्न टाइप हैं। अगर फॉर एग्जांपल इसकी वैल्यू आती है वेट टाइम्ड आउट, तो इसका मतलब है कि ऑपरेशन टाइम आउट हो गया, जो टाइम पीरियड आपने स्पेसिफाई किया था वो पूरा हो गया, लेकिन ऑब्जेक्ट्स अवेलेबल नहीं हुए। और वेट फेल्ड अगर रिटर्न होता है तो इसका मतलब है कि जी ये वेट फेल हो गया किसी वजह से। और वेट ऑब्जेक्ट ज़ीरो और वेट ऑब्जेक्ट प्लस एन अगर वैल्यू है तो इससे आपको पता चल रहा है कितने ऑब्जेक्ट्स की वजह से ये रिटर्न हुआ है। यानी कि आप ये ऑप्शन भी रख सकते हैं कि सारे ऑब्जेक्ट्स के अवेलेबल होने पे ना, ना ये रिटर्न करे, आप उस बूलियन वैल्यू को फॉल्स कर देते हैं। तो कितने ऑब्जेक्ट्स के अवेलेबल होने पे ये रिटर्न हुआ है वो आपको यहाँ से पता लग सकता है।